Tasty. Yummy.
अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? Cooknology में खुशामदीद। आज मैं आपके लिए लाई हूँ मीठी ईद के लिए मीठी डिश। मैं बनाऊंगी आज शाही टुकड़े, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी। इस रेसिपी से बहुत ही कोई क्रीमी, मुंह में घुल घुल जाने वाले शाही टुकड़े बनेंगे जो आपकी मीठी ईद की खुशियों को दोबाला कर देंगे। बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी है, एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। 1.5 कप पानी ऐड किया, आधा कप चीनी ऐड की, 5-6 अदद इलायचियाँ मुंह खोल के ऐड की। हाई फ्लेम पे कुक करना है जब तक पानी आधा रह जाए। देखें चाशनी रेडी हो चुकी है। 5 ब्रेड के स्लाइसेस लिए, उनको मैंने हाफ कट कर लिया बीच में से और किनारे उनके रिमूव कर दिए। देखें इस तरीके से। अब पैन में बटर लगा के इनको मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। बटर या घी आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑयल नहीं जाएगा इसमें। एक साइड हो चुकी है, अब मैं इनको दूसरी साइड से कुक करूँगी। आपने इनको इतना कुक करना है कि ये क्रिस्पी हो जाएं, सॉफ्ट ना रहें। देखें टोस्ट रेडी हो चुके हैं। बाकी भी मैंने इसी तरीके से कर लिए हैं। पैन में 1 litre full cream milk add किया और हाई फ्लेम पे बॉईल कर लिया। बॉईल आने के बाद फ्लेम लो कर दिया है। 1 चाय का चम्मच इलायची पाउडर ऐड किया, आधा कप पाउडर मिल्क ऐड किया। फ़ौरन से मिक्स करना है ताकि गिल्टियाँ ना बन जाएं। 1 खाने का चम्मच रोज़ वाटर ऐड किया, 1/4 कप चीनी ऐड की, थोड़े से बादामों का पाउडर ऐड किया और थोड़े से काजू का भी मैंने इसी तरह से पाउडर बना लिया, ऐड किया। ये बड़ी अच्छी सी रबड़ी तैयार करनी है। मीडियम फ्लेम पे कुक करना है चम्मच हिलाते हुए। 1/4 कप क्रीम ऐड की, येलो फूड कलर ऐड किया, 2-3 ड्रॉप बस। लेकिन अगर आपके पास ज़ाफ़रान है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। बस चम्मच चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे इसी तरीके से कुक करते जाना है जब तक ये थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए, अच्छी सी रबड़ी रेडी ना हो जाए। रबड़ी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। टोस्ट को चाशनी या चीनी के शीरे में इस तरीके से डिप करके अच्छे तरीके से इनको वन बाय वन इस तरह से लगाते जाना है ट्रे में या जो भी बर्तन आपके पास अवेलेबल हो।
अब जो रबड़ी तैयार की थी वो इसके ऊपर इस तरीके से पोर करनी है, बिल्कुल हर जगह अच्छे तरीके से। इसके ऊपर स्प्रिंकल किए पिस्ते जो कि मैंने बारीक बारीक काट लिए हैं। इसी तरीके से थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम, वो भी मैंने इसी तरीके से बारीक बारीक काट लिए हैं। और इसके ऊपर जाएगी ये थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। आप बादाम पिस्ते की जगह मूंगफली या तिल भी यूज़ कर सकते हैं। देखें मज़ेदार शाही टुकड़े रेडी हैं। अपनी मीठी ईद को सेलिब्रेट करें मीठे मीठे क्रीमी शाही टुकड़ों के साथ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।